हेलो किड्स, आज हम पढ़ेंगे खाली स्थान भरो। खाली स्थान भरो। बच्चों, यहाँ देखिए, डैश लास। चित्र देखिए, डैश लास। तो क्या होगा? ग छोटी गी लास, गी लास। नंबर टू देखिए, डैश ताब, डैश ताब। तो क छोटी ई, की ताब, की ताब। बच्चों, आप लोग चित्र देखिए, की ताब। Number three, dash run, dash run. चित्र देखिए क्या होगा? हाँ, हा छोटी ई, ही रन, ही run. Number four, dash रिया। अड़ा छोटा ई या है और डैश है यहाँ, तो क्या होगा? चित्र देखिए, चिड़िया, चिड़िया, च छोटी ई। यहाँ हम क्या लिखेंगे? च छोटी ई, चिड़िया। Number five, dash luck, dash luck, dash luck. क्या लिखेंगे यहाँ? ती, ता छोटी ई, ती लक, ती लक। नंबर सिक्स, डैश यार, डैश यार। स छोटी ई, क्या होता है बच्चों? सी, स छोटी ई, सी, यार, सी यार। चित्र देख रहे हो ना बच्चों, इसको सियार बोलते हैं। नंबर सेवन, डैश वस, डैश वस। तो द छोटी ई क्या होगा? इसका साउंड कैसे होगा? ध्वनि कैसी होगी? दी वस, दी वस। बच्चों, देखे समझे और बोलकर पढ़े, देखे समझे और बोलकर पढ़े।
दिन निकल आया था, दिन निकल आया था, तभी छिपकर बिल्ली आई, तभी छिपकर बिल्ली आई। चिड़िया उड़कर पेड़ पर बैठ गई, चिड़िया उड़कर पेड़ पर बैठ गई। बिल्ली पीछे पीछे भागी, बिल्ली पीछे पीछे भागी। छिलके पर पैर पड़ गया, छिलके पर पैर पड़ गया। फिसल कर नीचे गिरी धड़ाम, फिसल कर नीचे गिरी धड़ाम। नारियल टूट कर गिरा सर पर, नारियल टूट कर गिरा सिर पर। मुंह से निकला हाय राम, मुंह से निकला हाय राम। बच्चों, इसको आप बार बार करके पढ़िए, ठीक है? और आप यहाँ देखिए, बहुत से शब्द है जो छोटी ई की मात्रा से शब्द लिखे गए हैं, ठीक है बच्चों? आप इसको बार बार करके पढ़िए और जो खाली स्थान भरो है उसको आप अपनी कॉपी में उतार लीजिए, ठीक है बच्चों? आपको तो मालूम है कॉपी में किस तरह से लिखा जाता है। फर्स्ट लाइन में हेडिंग, खाली स्थान भरो, फिर उसके बाद आप वन टू थ्री फोर करके आप शब्द लिखिए और उसके साथ आप चित्र बनाइए, ठीक है बच्चों? Okay, bye bye, thank you.